जय हिंद दोस्तों, शहीद जवान Rakesh Kumar का आज अंतिम यात्रा के साथ पूरे राजकीय सैन्य सम्मान के साथ अंतिम संस्कार कर दिया गया। बता दें कि यह जवान हमारे देश के लद्दाख में शहीद हुए थे। हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर जिला का बड़सर निवासी अड़तीस वर्षीय शहीद जवान Rakesh Kumar का अंतिम संस्कार आज कर दिया गया। Rakesh Kumar का पार्थिव देह बुधवार को सुबह हमीरपुर के झझियानी स्थित उनके पैतृक घर पहुंचे। सभी रस्में निभाने और अंतिम दर्शन और श्रद्धांजलि देने के बाद पैतृक शमशान में सैन्य सम्मान के साथ अंतिम संस्कार कर दिया गया। इस मौके पर एस डी एम बड़सर शशि और पुलिस के जवान विशेष तौर पर उपस्थित रहे। जवान Rakesh Kumar लेह में शहीद हुआ था। ग्राम पंचायत झझियानी निवासी जवान Rakesh Kumar पंजाब रेजिमेंट में थे और वर्तमान में उन्होंने लद्दाख में उनकी तैनाती हुई थी। जवान Rakesh Kumar का अड़तीस वर्षीय ड्यूटी के दौरान हार्ट अटैक आया था। रविवार को उपचार के दौरान उनका आर्मी अस्पताल में निधन हो गया था। परिजनों पिछले तीन दिनों से उनकी पार्थिव देह का इंतजार कर रहे थे, लेकिन खराब मौसम की वजह से मंगलवार को शाम तक उनकी पार्थिव देह घर नहीं पहुंची। बुधवार को सुबह जैसे ही उनका पार्थिव देह घर पहुंचे तो परिजनों में चीख पुकार मच गया। घर पर अंतिम दर्शनों के रस्में निभाने के बाद मृतक को पैतृक शमशान घाट पर सैनिक सम्मान के साथ अंतिम संस्कार कर दिया गया। सेना और पुलिस के जवानों ने उन्हें सलामी दी।
शहीद जवान Rakesh Kumar का जैसे ही पार्थिव शरीर झझियानी निवास स्थान पर पहुंचा तो पूरे घर पर मातम पसर गया था। पूरे परिवार परिजनों को रो रो कर हालत नाजुक हो गया। बता दें कि यह जवान हमारे देश की रक्षा कर रहे थे लद्दाख में, वहां पर हार्ट अटैक होने से आकस्मिक मौत हो गई अस्पताल में। यह जवान बीते कई वर्षों से हमारे देश की सेवा दे रहे थे। अगर इस जवान के लिए आप लोगों को जरा सा भी रिस्पेक्ट होगा Rakesh Kumar के लिए तो कमेंट में जय हिंद जरूर लिखना। अगर चैनल पर नए जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन की घंटी प्रेस कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें।